Hi everyone, welcome back to our channel Brainy20, my name is Sandeep Kaur तो ये आप जो बुक देख रहे हैं, ये Class 10th Maths की NCRT बुक है और इस साइड पे जो मेरे iPad पे पेच ओपन हुआ है ये Code Structure Class 10th का है, सेशन है 2022-23, अभी ये जो सेशन चल रहा है ठीक है, अभी Last 2 years में भी Slabers Reduction होता रहा है due to COVID लेकिन इस साल COVID के कारण कोई भी Slabers Reduction नहीं हुआ जैसे 2020 में NEP, a National Education Policy, open की गई थी उसमें साफ लिखा था कि ratification वाले topics हटा दिये जाएंगे Slabers में से और साथ में comprehensive evaluation, जो case-based questions जहां से निकलते हैं जहां से बच्चों की road memory नहीं होती, understanding level के questions होते हैं वही topic Slabers में रखे जाएंगे तो आप यहां पे course structure में ही देखो, उसके बाद नीचे अगर आप Slabers देखो यह मैंने CBSC की website open कर रगी है बच्चा लो इसमें पूरी detail में Slabers आपको बताया गया है क्योंकि स्कूल सब्बन थे, 2021 में Slabers को टर्म 1 और 2 में डिवाइड कर दिया था और साथ में कुछ reduction भी की थी लेकिन इस साल ना तो टर्म 1 टर्म 2 में Slabers को डिवाइड किया है पूरे साल आपका yearly साल बाद मार्च में ही final exams आएंगे बाकी आपके स्कूल में जो होते हैं, unit test बगारा, right तो अभी आपको पूरे साल कौन-कौन से chapters करने हैं और कौन-कौन से topics को आपको करना है जो-जो topics आपको करने हैं, वो मैं इस book पे आपको mark करवाने वाली हूँ ठीक है, और जो नहीं करने, उस पे हम cross भी लगाएंगे तो इस वीडियो को end तक जरूर देखना और again I am requesting you कि पिछले 2 साल की वीडियो में जो syllabus की reduction हुई है उन वीडियो को मत देखो, क्योंकि इस साल का जो syllabus रिडियूस हुआ है पिछले भी 2 सालों में मैंने ऐसी ही कराया है और अब भी आपको ऐसे ही syllabus mark करवाँगी तो सबसे पहले आप देखो core structure core structure की मलग से वीडियो बना दूँगी, detail में आपको समझा दूँगी ठीक है, कितने units हैं, आपके बस 7 units are there और number system 6 marks का होगा, algebra 20 marks का, coordinate geometry 6 marks का geometry 15 marks का, trigonometry 12 marks का, mansuration 10 का, statistics and probability 11 का, total होगा 80 marks, बाकी 20 marks, internal assessment के लगते हैं, as you all know very well और यह core structure detail में आपको मैं अपनी किसी और वीडियो में दूगी कि number system में कौन-कौन से chapters आते हैं, algebra में कौन से होगे, coordinate geometry में होगे, each and every और अभी हम इस वीडियो में सिर्फ लेबस को देखते हैं, सबसे पहले हम चलते हैं, chapter number 1, real numbers पे अब real numbers में आप देखो, starting ही fundamental theorem of arithmetic से हो रही है, statements after reviewing work done earlier and after illustrating and motivating through examples, proofs of irrationality proofs of irrationality तक खतम, fundamental से पहले कुछ नहीं आना, proofs of irrationality के बाद कुछ नहीं आना, तो बहुत जादा chapter 1 आपका कम हो गया, और आप यह देखो, chapter 1 में से जो आपको exam आना ना, वो 6 marks काना है, board exam में, तो यह unit 1 कवर करता है, पूरा एक chapter number system, तो इसमें आपको euclid division lemma जो starting में लिखा, उस पर cross लगा दो, मतलब कि आपको exercise 1.1 नहीं करनी, fundamental theorem of arithmetic पर tick लगा लो, irrationality पर tick लगा लो, आगे आपको जो rational number और decimal expression इस पर cross लगा दो, यह चीज़ें आपको नहीं करनी, अगर आप chapter open करें, तो chapter में आपको बता सकती हूँ, यह 1.1 exercise है, अब 1.1 exercise से पहले आपको यहाँ पर euclid division lemma के definition आती, इस पर cross लगा दो, आपको यह नहीं करनी, क्योंकि यह ratification है, ऐसी चीज़ें आपको आपी board exam में नहीं पूछे जाने वाली, यह आप use your euclid division algorithm, इसको cross लगा लो, लेकिं यह जो find the hcf है न, आप चोटी classes में hcf निकालते आ factorization method से, तो आप इस question को कर लो, बट किस से करोगे factorization method से कर लोगे, क्योंकि factorization method में आपको hcf पूछ सकते हैं, ठीक है, तो आप इसको factorization method से कर सकते हैं, उसके बाद next example पे चलें, अगर हम example number 2 देखें, cross लगा दो, यह आपको नहीं करनी, example 3 देखें, example 3 पे cross लगा दो, यह अब यह आपको word problem आ रहा है, word problem में आपको simple hcf find करना, लेकिन आपको euclid से नहीं करना, आपको euclid use नहीं करना, factorization method से, 420 के factors बनाओ, 130 के factors बनाओ, और hcf निकाल दो, hcf answer 10 आ जाएगा, तो आप यह example करेंगे, लेकिन factorization method से करेंगे, अगर आप बहुत सारी videos इसमें आपको यह पूरी की पूरी exercise ही delete करा दिया, पर मैं ऐसा नहीं करने वाली, ठीक है, क्योंकि जो questions आपको factorization method से आ सकते है, fundamental theorem of arithmetic भी क्या कहता है, factorization method ही इस कहता है, ठीक है, तो इसलिए आप इस चीज़ को cut करके, simple आप find the hcf वाला question करोगे, ठीक है, आप इसके यह त 3, 6 and 16 के, और 32 के factors बना के आप इसको hcf find करना है, ठीक है, क्योंकि maximum number का है, तो आप इसका hcf find करेंगे, right, तो यह question number 3 पे टिक लगा ले, यह आपको करना है, question number 2 नहीं करना, आपको 3 नहीं करना, आपको 5 नहीं करना, is that clear, next, आगे fundamental theorem of arithmetic, तो आपके syllabus में है ही, तो इसकी सार करेंगे और यह आपको पूरी की पूरी exercise भी करनी है, revisiting irrationals, very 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 important, बहुत important, मैं अलग से video बनाऊंगे, आपको important topics भी बताऊंगे, अगर चानल को subscribe नहीं कहां तो जल्दी से कर लीजिए, तांकि अगर आप चाहते हैं कि हमाने, फुल में से फुल मांक्साइं, तो ठीक है, वीडियो को like भी ज़रूर कीजिए, अब आपको proof में क्या आएंगे, proof that under root 2, 3, 5, under root 7, under root 11, आपको यह irrational proof करने है, तो यह irrational में आपको यह जो theorem लिखी है, 1.4, this is very important, ठीक है, सारे steps से सेम होते हैं, आप इसको कर लीजिए, ठीक है, इसको अच्छे से कीजिए, यह theorem को, आगे example number 9 आपको करनी है, तो next 1.3 exercise भी आपको करनी है, 10, 11 यह दोनों examples भी आपको करनी है, साथ में यह भी आपको exercise full करनी है, इसके आगे जुतना भी chapters पे cross लगा दो, इसके आगे आपको कुछ नहीं करना, exercise 1.4 पे भी cross लगा दो, यह भी नहीं करनी, now come to the next chapter, next chapter algebra से start होता है, algebra मे आपको क्या क्या करना है, इसमें भी बहुत कुछ कम हो गया है, बड़ा ही मज़ेदार chapter हो गया आप तो यह, ठीक है, यह देखो, यहाँ पे आपको लिखा है, zeros of polynomial करो, relationship between zeros and coefficients of quadratic polynomial only, आपकी बुक में cubic polynomial भी given है, आपको cubic नहीं करना, आपको सिर्फ quadratic करना है, ठीक है, वैसे त 2.1 कर लो, relationship between यह आपको लिखा है, यह आपको करने है, लेकिन relationship between बच्चा सिर्फ आपको quadratic करने है, तो quadratic के यही दो formula आपको करने है, ठीक है, और इस पे अगर हम next पे जाएं, example number 2 पे टिक लगा लो, 3 आपको करना है, ठीक है, उसके बाद example 4 आपको करनी है, next page example number 5 पे cross लगा इसकी कोई भी example नहीं करनी, इसकी जो 2.3 exercise है आपको भी नहीं करनी, 2.4 में 1st question नहीं करना, 2nd नहीं करना, 3rd भी cubic पे है, यह पूरी की पूरी exercise पे cross लगा दो, यह भी नहीं करनी, ठीक है, तो बड़ा ही easy हो गया है आपका, ठीक है, सले बस, come to the chapter number 3, that is pair of linear equations in 2 variable, यह आपको बच्चा full chapter करना है, सिर्फ और सिर्फ इसमे, algebraic methods, जो 3 methods आपकी बुक में given है, substitution, elimination and cross multiplication, आपको सिर्फ cross multiplication method नहीं करना, as such आपको पूरा करना है, अब cross multiplication आपको सीधा मिलेगा, 3.5 exercise में I think, 3.5 exercise से पहले मैं आपको page number ही बता देती हूं, कहां पे है यह, page number निकालो 57, NCRT book का 57, page number, यह cross multiplication method आपको नहीं करना, आपको यह, मैं यह नहीं बोल भी बच्चा exercise नहीं करना है, आपको exercise करनी है, जैसे आपको यह cross multiplication में question given है, example number 15, that is very important, यह आपको करनी है, कि आपको P की value find करनी है, unique solution आपको given, अब unique solution आप 3.2 में table कर चुके हूं, तो अगर आपने 3.2 में table क किया है, ठीक है, तो आप यह करोगे, करोगे, लेकिन यहाँ पे, in case, अगर आपको कोई method लगाना है, तो आप कौन सा method नहीं लगाओगे, cross multiplication नहीं लगाओगे, क्योंकि उसकी जगह पे, आप elimination and substitution की जगा लगा लो, right, आपको question number 2 करना, first में आपको, first भी solve करेंगे, ठीक है आपको सिर्फ क्या करना है, ये cross multiplication को cancel कर दो, इसकी जगह पे आप substitution और elimination लगा लो, is that clear, ठीक है, आप जैसे question number 3 में substitution लगा लो, cross multiplication की जगह elimination लगा दो, right, अब आपको ये सारी word problems भी करनी है, इसको आप किस से कर सकते हो, elimination और substitution से, उसके बाद equation reducible, ये आपके syllabus में कुछ नही लिखा, ये delete है exercise, देख लें, यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, substitution elimination के बाद आगे कुछ नहीं है, simple situational problems लिखा है, reducible equations नहीं लिखी, तो reducible equations पे cross लगा दे, आपको ये exercise नहीं करनी, इसका कोई भी आपको sum नहीं करना, ये पूरी की पूरी exercise, पे cross लग चुका है, आगे 3.7 optional बच्चा लोग जो exercise है, वो आप कर लीजिए, क्योंकि इसमें reducible का I think so, कोई भी question नहीं है, अगर in case कोई reducible का question आता है, तो उसको cross लगा दो, बाकी full exercise आपको करनी है, पर जहां तक मुझे ख्याल है, यहाँ पे reducible का कोई question नहीं है, चीक है, अब आगे चलते हैं chapter number 4 पे quadratic equations पे, अब quadratic equations में बच्चा लोग आपको क्या क्या करना है, उस पे ध्यांग दीजे, quadratic equations में आपको standard form of quadratic equations, solutions of quadratic only real root by factorization and by quadratic formula, इसका मतलब इसमें completing the square method नहीं करेंगे, relationship between यह आगे, situational problem मतलब कि आपको word problems भी करनी है, right, आपको quadratic equation खोला, 4.1 exercise पूरी पे टिक लगा दो, यह आपको पूरी करनी है, simple wording में अगर मैं आपको बताऊं तो, ठीक है, उसके बाद factorization method आ रहा है, यह आपको करना है, इसकी सारी examples बचलोग आपको करनी है, आप examples मतलब की 4.2 पे पूरी करनी है, आगे इसके नीचे देखो, 4.2 के नीचे, यह लिखा है न, solution of quadratic equation by completing the square, इस example है, ठीक है, यह आपको method of completing लिखा है, इस से नहीं करनी है, आप इसको factorization से कर सकते हो, आप इसको quadratic formula से कर सकते हो, ठीक है, यह भी आपको, मैं यह नहीं बोल रही कि आपको example ना करें, example कर लें, लेकिन यह method नहीं करना, इस method की जग़े आप इस ही equation को quadratic formula से solve कर सकते हैं, आप इसको quadratic formula से solve करें बच्चा is that clear ठीक है ये रहा quadratic formula ये quadratic formula आपको use करना है इसमें ये discriminant का formula आपको use करना है तो इस से आप ये सारे questions solve कर सकते हैं as such आपको बाकी सारा chapter करना है इसमें और कुछ भी delete नहीं है right nature of roots भी आपको करने है exercise ये जो है आपकी 4.3 के आपको सारी करनी है nature of roots करने है nature of roots ये बहुत important है इस Q पर बहुत सारी questions आजागते हैं ठीक है important questions पर अलग से video ज़रूर आएगी definitely आएगी बहुत जल्द आएगी इसलिए वीडियो को like किजिए और चानल को subscribe जल्दी से कर लीजए ये 4.4 आपको पूरी करनी है come to the next chapter chapter number 5 arithmetic progressions अभी ये सारा algebra चल रहा है ये algebra आपको कितने marks का 20 marks का तो ये सारे chapters अभी algebra के चल रहे है polynomial हो गया pair of linear equations हो गया quadratic equations हो गया arithmetic progression हो गया ये सारे algebra के हैं अभी arithmetic in arithmetic progressions में आपको क्या करना है motivation for studying arithmetic progression derivation of endoth and sum of first end terms and their applications in daily life solving I think ये chapter अपके स्लेबस में full है मैं इंडेक्स में लिखा हुआ ये पूरा chapter करना इसमें कुछ भी टलीट नहीं है बच्चा इसमें लिख लो पता है क्यों बतादू क्योंकि प्लस 1 में अगर आप लोग maths रखते हो इसके बाद non-medical stream या medical में आप optional maths करते हो तो maths में arithmetic progression आपको जरूर आने वाला है sequence and series chapter में जिसमें आप APGP करोगे तो इसलिए इसका कुछ भी टलीट नहीं किया ये आपको फूल करना है उसके बाद आजो chapter number 6 triangles पे बड़ा ही difficult लगता था तो अभी बहुत कुछ उसमें से delete हो गया ध्यान से देखना इसमें से आपको क्या क्या करना है सबसे पहले 6.1 आपको पूरी करनी है कुछ नहीं अभी इसमें डरो मत उसके बाद आपका chapter 6.2 से start होता है 6.1 theorem से start होता है इसका आपको प्रूफ करना है that is very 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 important definitely 99% exam में आता ही आता है इसका प्रूफ आपको करना है इसको हम BPD theorem भी कहा देते हैं इसके बहुत सारे नाम होते है BPD मालब basic proportionality theorem इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो बता देना comment box में जिसकी topic की वीडियो चाहिए comment box में लिखो आपको किस topic की वीडियो चाहिए उसी topic पे आपको वीडियो मिलेगी definitely मिलेगी theorem 6.2 इसका result सिर्फ कर लिजे आपको क्योंकि यह result यूज करके exercise में यूज करना है questions में इसका theorem का जो proof है यह आपको नहीं करना सिर्फ only result लिख लो इसके ऊपर उसके बाद example 1,2,3 यह सारी examples आपको करनी है और यह जो exercise 6.2 है यह आपको पूरी की पूरी करनी है इसलिए मैं ही कह रही हूँ कि इसका जो 6.2 का result है सिर्फ आपको result करना है उसके बाद next similarity of triangles के जो result है जैसे 6.3 है page number 131 इसका result करना है इसका proof नहीं करना प्रूफ पे क्रॉस लगा दो उसके बाद यह जो 6.4 है इसका आपको result करना है इसका proof नहीं करना proof पे क्रॉस लगा दो उसके बाद next page पे चलो 6.5 theorem page number 134 इसका result करना है इसका आपको proof नहीं करना examples करनी है example 4 करनी है 5 करनी है उसके बाद example अपल नंबर यह 6 करनी है, then 7 is very important, बहुत बार बोड एक्जाम में आई है, 8 करनी है, उसके बाद exercise 6.3 बच्चा पूरी करनी है, इसमें कुछ भी डिलीट नहीं है, अब मजे की बात यह है, इसके आगे सारा chapter ही डिलीट है, ठीक है, यह जो आप यहां पे में आपको अगर syllabus दि है, ठीक है, नहीं, तो इसमें 3 theorem होती थी, 3 के पूरूफ आते थे, अभी 2 theorem के पूरूफ डिलीट हो चुके है, आगे यह area of similar triangle पूरी की पूरी exercise ही डिलीट है, ठीक है, इसपे cross लगा दो, 6.4 नहीं करनी, पाइथागरा थीरम का पूरूफ इतना इंपॉर्टन हो था था थ है, ठीक है, यह भी cut हो गया, reduce कर दिया गया, इसको भी नहीं करना, और अगर यह नहीं करना, तो कोई भी इसकी example नहीं करनी, यह बहुत difficult exercise होती थी, बच्चों को समरज महीं नहीं आती थी, तो इसके भी cross लगा दो, यह भी आपको नहीं करनी, 6.5 भी नहीं, मतलग कि 6.3 त मैंने सब कुछ लिखा हुआ है, distance formula करना है, section formula करना है, area of triangle exercise delete हो चुकी है, अब section formal में 2 divisions होती है, internal और external, आपको सिर्फ internal करनी है, external नहीं करनी, यह अकेला chapter ही 6 marks बनाता है, unit 3 ही cover करता है, साथ-साथ मैं units में बता रही हूँ लेकि अलग से भी videos की आएगी, अब coordinates matter में मैंने आपको starting में यह भी बता दिया, आपको 7.1 exercise करनी है, क्योंकि यह सारी distance formula पे based है, उसके बाद आपको exercise 7.2 करनी है, ठीक है, क्योंकि यह section formula पे based है, right area of triangle delete है, इस पे cross लगा दो, इसकी कोई भी exercise नहीं करनी, कोई भी question नहीं करना, exercise 7.3 delete है, ठीक है, 7.4 exercise में बच्चा देख ल बाकी सारी equations कर लेना, ठीक है, सिर्फ area of triangle wal equations आपको नहीं करने, come to the next chapter, introduction to trigonometry, introduction to trigonometry, chapter number 8 है, अब इसमें आपको क्या क्या करना है, अभी हम discuss करते हैं, यहां पे triangles के बाद circles given a trigonometry, यह रहा trigonometry, इसमें trigonometric ratios of an acute angle, right angle triangle, proof of the well existence, motivate the ratios, 0 and 90 values of this relationship between 0's, ratios, okay, ठीक है, अभी आपको य exercise 8.1 पूरी करनी है, 8.1 exercise आपकी बहुत जादे important है, ठीक है, इसमें questions आजाते है, some specific angles में यह जो table है, बच्चा लोग, यह आपको table पूरा learn करना है, ठीक है, क्योंकि इसकी जो values है, आपको questions में पूट करनी होती है, तो 8.2 exercise आप पूरी की पूरी करोगे, complimentary angles आपके slabels से delete हो next topic देख लो, proof and applications of identities, only simple identities to be given, यहां पर एक ही यागे identity लिखी है, लेकिन आपको तीनों identities करनी है, क्योंकि एक से ही बाकी identities बनती है, तो उन्होंने इस first लिख के काम खतम कर गिया, लेकिन आपको यह वैल पूरी की पूरी exercise सॉल करनी है, इसमें third question को cross लगा तो यह नहीं करना क्योंकि यह complimentary angle का question है, वो आपके syllabus में नहीं है, is that clear my bud, come to the next chapter, some applications of trigonometry, very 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 easy chapter, दो ही, इसमें एक ही exercise, अच्छा ही, इसमें एक ही exercise, आपके syllabus में, heights and distances के नाम पे है, इस पे heights and distances और इवन अगर आप देखो ना, अपनी extra books, इसमें भी heights and distances लिखा होता है, अगल of elevation और अगल of depression ह इसमें आपको यह दोनों करने है, full-fledged आपको पूरा chapter करना है, questions उन्होंने का है कि जो word problems आएंगी, उसमें दो right triangles के इलावा, जादा triangles नहीं पूछी जाएंगी, लेकिन अगर इस book में, अगर हम इस NCRT में देखें, जितने भी questions है, वो सारे two triangles पे ही है, या one triangle पे है, तो इसमें का मतलब सारे questions करने है, angle of elevation और depression में जो angles आएंगे, 30 degree, 45 और 60 आएंगे, तो यह full-fledged मैंने chapter देखा है, इसकी सारे examples भी देखी है, इसकी मैंने exercise का एक एक question मैंने पड़ा है, तो यह सारे 30 degree, 45 और 60 degree पे ही है, तो इसका मतलब यहां पे आप लिख लो कि यह आपको chapter पूरे का पूरा करना है, right, now come to the chapter number 10, circles, circles भी एक यहां दो, दो exercises है, उपने एक तो पहली तो बहुत पिद्दू सी चोटी सी exercise है, ठीक है, वो तो आपको करनी ही करनी है, इसका proof बड़ा important है भई, यह proof बड़ा आ जाता है, circles का अगर हम यहां पे खोलें, तो देखें, दो ही पूरे का पूरा आपको चाप्टर करना है, इसके उपर भी आप फूल चाप्टर लेख सकते हो, उसके बाद आता है construction, इसके उपर पूरा cross लगा दो, क्योंकि यह आपके slabber से पूरी तरह से delete हो चुका है, construction कभी कोई तुकी नहीं है, पता नहीं क्यों डालते थे, अच्छा है कि इस साल उसको delete कर दिया, जिमेटरी में आपको 2 chapters cover होते हैं, that is triangle and circles, तीसरा construction होता था, अभ is area related to circles, आप भी अपनी books में open कीजिए, फटा फट से, area related to circles में बच्चा लोग आपको क्या करना, इसमें है area of sector and segments of a circle, मतलब कि आपको full-fledged first exercise तो second करनी है, problem based on areas and parameter circumference of the above set plane figure, in calculating area of segment problem should be restricted to 60, 90 and 120, okay, I think full-fledged chapter है, यह भी, सारा कुछ ही इसमें है, 12.1 आपको करनी है, क्योंकि इसमें perimeter, hand circumference के formulas used होते हैं, उसके बार area of sector, area of segment, यह area of sector हो गया, इसके आगे आपको area of segment का formula भी यहां कहीं मिलेगा, ठीक है, यहां यह रहा area of segment का, ठीक है, तो इसका मतलब यह भी आपको exercise पूरी करनी है, 12.2 भी करनी है, 12.1 भी पूरी करनी है, कुछ भी delete नहीं है, area of combination of plane figures area of combination of plane figures ना, I think यहां पे कहीं भी mention नहीं है, अगर हम यहां पे देखें, तो area of combination of plane figures कहीं भी mention नहीं है, तो क्या यह delete हो गया, इसमें, हाँ, यह पूरी की पूरी exercise ही 12.3 डिलीट हो चुकी है अभी आपके slabas से, area of combination of plane figures आपके slabas में कहीं भी mention नहीं है, तो इसको आप पूरी पूरी exercise को cut मार दो यह आपको exercise नहीं करनी area of combination of plane figure में बार बार पढ़ रही हूं क्योंकि यह cut नहीं हो सकती circumference of the above said plane figures नहीं लिखा हुआ भी कहीं पे भी फिर भी मैं आपको कहीं न कहीं short video में इसका मैं confirm कर लूँगी 12.2 exercise का sorry 12.3 exercise का I think थोड़ा सा doubt है इसमें इसका हम confirm कर लेंगे अभी आप फिलहाल के लिए इसके cross लगा दीजिए या अपने school teacher से भी आप इसका confirm कर सकते हैं surface areas and volumes surface area and volume आपको full-fledged chapter करना है क्योंकि इसमें सिर्फ frustum topic नहीं लिखा बाकि सब कुछ लिखा है आपको सिर्फ frustum का करना ह अब frustum सिर्फ last exercise आती है तो आपको 13.1 भी करनी है ठीक है 13.1 पे full लिख लो with examples volume of combination of solids भी आपको करना है ठीक है 13.2 full करनी है conversion भी आपको करनी है ठीक है अरे conversion भी आपके slabus में नहीं है अगर हम यहाँ पे slabus को पढ़ें तो यहाँ पे लिखा है surface areas and volumes of combination of any two of the following cubes or cuboids ठीक है spheres, hemispheres, right circular slanders and cones पे मतलब कि यह दो-दो figures जॉइन करके आपको questions बनेंगे cubes, cuboids, sphere, hemisphere, hemisphere, right circular, cone, slander, उसके surface areas और उसके volumes पे आपको आएंगे लेकिन conversion के questions नहीं लिखे लेकिन फिर भी जो conversion होती है ना वो होती है इसी पे, इनी पे होती है कि वो cube को void पे, volumes पे, volumes की formulas इसमें use होती है तो अब 13.3 को कर लीजिए, ठीक है 13.4 के बाद frustum पे है आपको frustum नहीं करना, frustum पे cross लगा दो, ठीक है इसका मतलब आपको 13.4 नहीं करनी है, right अब उसके आगे हम चलें इसकी optional exercise तो इसमें आप देख लो जो frustum वाला question है जैसे ये मुझे सीधा frustum का लग रहा है, तो ये आपको नहीं करना, और frustum का जो question है उसको delete कर दो, बागी आपको सारी करनी है, right next statistics पे चले, mean median mode आपको group data का करना है, मतलब आपको mean median mode पहली exercises करनी है, 3, last में graphally exercise नहीं करनी है, ठीक है आपको पहली exercise सारी करनी है, mean median mode की 14.1 है, उसमें mean है, उसके बाद आपको mode आता है 14.2 पे, उसके बाद next 14.3 पे आपको median मिलता है, ठीक है तो ये रहा आपका 14.3 median, उसके बाद graphical representation है, 14.4 exercise, वो आपको नहीं करनी, इसके उपर cross लगा दो, ठीक है, ये आपको नहीं करना probability as full, आपको chapter करना है, इसमें कुछ भी delete नहीं है, आप देख सकते हो, सारे का सारा ही, जितना ही, सारे का सारा topic इसमें लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये आपको पूरे का पूरा chapter करना है, तो I hope आपको बचलोग, syllabus सारा समझ में आ गया होगा, ठीक है, तो आप यहाँ पे भी note-down कर सकते हैं, एक बार में आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, आप video को pause करो, और यहाँ से भी note-down कर सकते हो, यह मैंने जो कुछ भी लिखा है, जहाँ पे tick लगई है, जहाँ पे मैंने cross लगाया है, मैं आपको एक बार सारा अच्छे से दिखा रही हूँ, आप देख ल यह है Slabers, अगर चानल को सब्सक्राइब नहीं का जल्दी से कर लिजिए, वीडियो अच्छी लगिए तो लिए ज़रूर कीजिए, तो next video course structure पे में लेकि आउगी, जिसमें आपको full-fly सारा बताऊंगी कि हर एक unit में कौन-कौन से chapters आएंगे और कि उसमें questions आएंगे, right? तो important questions पे भी वीडियो ज़रूर आएगी, अगर आपने वो वीडियो देख ली और important questions वो कर लिए, तो 100% आपका result बहुत अच्छा आने वाल है, right? तो अभी सबसे पहले Slabers Mark कीजिए और पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, मिलते हैं next video में, तब ते के लिए, bye and take care.